दोस्तों मैं हूँ डॉक्र मुशराफ हुसेन और आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अपने चैनल हेल्डी हेल्फ और एवर पर आपको यहां पर इसी तरह के हेल्फ इन्फॉर्मिटी वीडियो मिलते हैं और अगर आप में पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब् कैसे किया जा सकता है तो देखे इसमें कोई दोर आई नहीं है कि जो विटामिन्स हैं वो हमारे बोडी के लिए शेरिर के लिए बिल्डिंग ब्लॉक्स का काम करते हैं और जो हेल्फ है इसको मेंटेर रखने के लिए बहुत बड़ा रोल फिले करते हैं अब चाहे वो आपक आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाए रखने की बात हो इस जुडियों हम यहीं बात करेंगे कि कौन से विटामिन से आपको किस तरह के लक्षण आते हैं जब उसकी कमी हो जाती है और अगर आपको देखिए लक्षण आने लगे तो उसकी कमी को दूर करना भी बहुत होगा तो उसकी कमी को दूर करने के लिए आपको कौन-कौन से भोजन या सप्लिमेंट्स या फ्रूर से वजीटेबल से लेने की जरूत पड़ती है तो आप अपने आपको उस दिमारी से बचा के रख सकें तो शुरुआत करते हैं A से यानि कि विटामिन A विटामिन A हमार और भी दूसरे एरियाज जो हैं इसकें के वो ड्राइ होता है उसके साथ साथ आपको शाम के समय हो सकता है दूंजला दिखाए देने लगे जिसको नाइट ब्लाइनेस कहते हैं बात आती है कि भी इसको पूरा कैसे करें तो विटामिन A का जो सबसे अच्छा सोर्स होता है गाजर में विटामिन A काफी मात्रा हैं पाया जाता है दूत के अंदर भी विटामिन A होता है दूसरा होता है विटामिन B इसके अंदर कई सारे विटामिन होता है विटामिन B123456 अगर आपको विटामिन B की कमी होने लगती है विटामिन B1 की खास दोर से तो आपको ठका को पूरा कैसे किया जाए इसके जो सोर्स होते हैं वो वोल ग्रेंश साबुत अनाज्यों है फलीदार सब्जी या लग्यूम जो होते हैं उनके अंदर तो पॉल्ट्री या जो सीफूर्स हैं उनका भी आप इस्तमाल कर सकते हैं विटामिन बीवन की कमी को पूरा करने के लिए अगर विटामिन बी तू की कमी होती है तो आपको इस्किन ड्राइ होती है आपके जो मौथ हैंगे लेकर मुह आना मुह में चाले आना ये सारी लक्षण आपको आने लगते हैं जबान पे चाले आ सकते हैं मुह के अंदर चाले आ सकते हैं इसकिन पे रैशे आ सकते हैं आप भी आपको डारिया होगा, आपको भूलने की दिक्कत होजाएगी, दिमेंशिया हो सकता है और आपको झीर्चन हो कमजूर हो जाएगा यह सारे जे लक्षन है वो विटामिन B3 की कमी से आते हैं बागी जो बटामिन होते हैं बटामिन B5, B6, ये भी इनी सोर्सेस आपको मिल जाते हैं उसके अलाबावा बटामिन B12 भी होता है बटामिन B12 की कम आपको नर्व दैमेज हो सकता है। डिमेंश्य हो सकता है.... बुन्हें की मारी हो सकती है। यापकी लक्षण आते हैं पपचान लेकिए आपको भूटामीन की कमी हो गई है। जी गूरूप नौप वूटामीन B कीं कमी हो गई है लिया चнова गाले यहां को सवहुसाइ architect таких पृयादे थे स्वार यहां पर फालएब और प्रूंअ को सुधिन्स ब्छे स्टे आप अपनी भोजनने इन प्लु का जो है वह एड्र ले सलाथ भना ले भाटे क्रोड़ लेकि आजकल शहरों में रहने वाले लोगों को तो 95% लोगों में व्टाइमिन डी की कमीच की क्यों अफे धूप नहीं मिलती और जो सब से अच्छा सों से व्टाइमिन डी का वह सनलाइट संड्रेज ही होता है व्टाइमिन डी के जो लक्षर होते हैं आपके पैरों में दर् जाती है आपके पॉस्ट्रेट का कैंसर या दूछरे और भी ठीक्ता सारे कैंसर सोते हैं यह व्टाइमिन डी की कमीच की कमी ना होने दे आप हफते में इक व्टाइमिन डी की टैबलेट कम से किम से आफ्टे जुरूर लिया करें या आप कम से कम धूप में निकले सन बात क अब बात कर लेता है अगर विटामीन डी की कमी होती है तो आपको यह काफ मसल्स में क्रेंप आने सुरू हो जाता है रात को सोते समय अचानक आपकी काफ मसल्स तकड़ने लगती है दर्द होने लगता है आपको वीकनेस पटीग और ठकावट भी महसूस होने लगती है विटामीन ई भी आपको जो है वो डेरी प्रोड़क्स से मिलता है और सी फूट से मिलता है सी कोड लीवर आयल इन सबसे आपको विटामीन डी और विटामीन ई दोनों का कुछ सी मातरा में मिल जाते हैं आपको नट्स का इस्तमाल अगर जादे जादे करेंगे ओलमेंट से खगर खाएंगे आप वालनॉट लेंगे पीनट्स काप इस्तमाल करेंगे घरीन equivalent झाइग फिस खाएंगे आपकी वीटामीन ई की कमी पूरी हो जाएगी अगर फिर भी कमी नहीं पूरी होती है उसके वि बैता रहेगा जिसे हमोफिली के पिश्ट होता है ऐसी कंडिशन मगर किसी का एक्सिटेंट हो जाया और इसको विटामीन क की कमी है क्वूनलोग बहुत जादा हो सकता है जिसके टैप भी हो सकती है यह आपको मिल सकता है गिरीन लिफ़ी वेजिपटेबिस से निल चकता है पालक देर सारी चीज़ों में विटामिन के अच्छी मातरा में पाया जाता है और स्वया बीन और कनला ऑल जो है वो अच्छे सोर्स माने जाता है तो आप इनको अपने बोजेंगे स्तमाले बनाश्रु करदें जिसके आपके पूरी होता हैं तौ दीके एकर आप नोगई जाए टम्स गी हो तो आप अगर एक बैलेंस डाइट लेके चलेंगे तो आपको विटामिस की कमी नहीं होगी इन सारे सब्सक्राइब को फलो को अपने बोजन में शामिल करें तो इस तरह से आप कभी भी विटामिस की कमी को नहीं होने देंगे मुझे अमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वागी वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और मेल एकन का बटन जरूर दबालें और सब्सक्राइब करना बिल